Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ vocal recording tips के बारे में। So let's get started. So guys, हमारी कंट्री में जितने प्रोफेशनल स्टूडियोज हैं उससे ज़्यादा तो हमारे पास आर्टिस्ट हैं। अब मैं कंट्री की बात क्या करूं, पूरी दुनिया की बात कर लेते हैं कि इस दुनिया में जितने भी प्रोफेशनल स्टूडियोज हैं उससे ज़्यादा तो हमारे पास आर्टिस्ट हैं, इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट। अब सब लोग तो प्रोफेशनल स्टूडियो में जाके रिकॉर्ड नहीं करते हैं, बहुत सारे लोगों का home studio होता है। home studio हुआ अपने घर में ही एक कॉर्नर, एक सेक्शन या फिर एक रूम जहाँ पे हमने अपनी इक्विपमेंट्स रखी होती हैं, अपना पीसी या लैपटॉप रखा होता है एंड हम अपना म्यूजिक का काम उस पर करते हैं। सो वो होता है home studio. सो वहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं जो अपने सॉन्ग्स रिकॉर्ड करते हैं, अपना म्यूजिक बनाते हैं। लेकिन जब आप घर में रिकॉर्ड करते हो अपने वोकल्स को, अपनी वॉइस को, सो वहाँ पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको आती हैं। सो, उन्हीं चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ, आपको कुछ टिप्स देने वाला हूँ कैसे आप अपनी वोकल क्वालिटी है उसको इम्प्रूव कर सकते हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, मैं कोई सिंगर नहीं हूं या मैं कोई रैपर नहीं हूं, मैं अपने सॉन्ग्स रिकॉर्ड नहीं करता हूं, मैं कोई भी गाने नहीं गाता हूं। मैं जो रिकॉर्ड करता हूं अपनी आवाज़ वो सिर्फ वॉइस ओवर के लिए होती है, जैसा कि आप अभी सुन रहे हो, सिर्फ इस टाइप से। लेकिन जब मैं म्यूजिक बनाता हूं और लोगों का, सो वहां पे जब मेरे को वोकल्स वो लोग सेंड करते हैं, सो वहां पे उन वोकल्स जो होते हैं, रिकॉर्डेड वोकल्स होते हैं, बहुत दिक्कत होती है। सो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाएं एंड आपको बताएं कि आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हो सो that आपकी जो वोकल क्वालिटी है, वॉइस क्वालिटी है, वो इंप्रूव हो सके, आपकी जो रिकॉर्डिंग क्वालिटी है वो इंप्रूव हो सके। सो सबसे पहले नंबर वन यहाँ पे आता है कि आप कहाँ पे अपने वोकल्स को रिकॉर्ड करोगे। सो हमें हमेशा जो है कुछ ऐसा जगह चाहिए या फिर ऐसा स्टूडियो चाहिए या फिर ऐसा रूम चाहिए जहां पे हमारी जो वॉइस है, जो हम बोल रहे हैं, वो एको ना हो। अब बहुत सारे लोगों के घर में ऐसा तो है नहीं कि पूरा प्रोफेशनल स्टूडियो हो एंड पूरा अकूस्टिक ट्रीटमेंट हो, वो तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर आप घर पे करोगे तो हो सकता है कि आपके घर वाले आपको मना कर दें। सो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, कुछ सेक्शंस हैं जहाँ पे आप अपने वोकल्स को रिकॉर्ड कर सकते हो। दो तीन मैं आपको बताता हूँ। पहला है, आप कबर्ड खोलो, उसमें होते हैं आपके कपड़े, सो आप अपना माइक वहां रखो एंड अपने वोकल्स को रिकॉर्ड कर सकते हो। सेकेंड ऑप्शन आपके पास है ब्लैंकेट में। आपने ब्लैंकेट में माइक रखा, ऊपर ब्लैंकेट करा एंड आप अपने वोकल्स रिकॉर्ड कर सकते हो। थर्ड, ये तो बहुत लोग कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। अपने बेड पे बैठो आप एंड वहां पे कम से कम आपको तीन या चार पिलोज चाहिए होंगे। पिलोज रखो, अंदर माइक रखो एंड रिकॉर्ड कर लो। सो, इन चीज़ों का मतलब क्या हुआ, जहां पे आप रिकॉर्ड कर रहे हो ना, तो जो साउंड के रिफ्लेक्शंस हैं, फॉर एग्जाम्पल अभी अगर आप बात कर रहे हो तो साउंड वेव्स जो है वो ट्रेवल करती हैं। मैंने ऐसे अगर बोला है कुछ तो ऐसे करके जाएगी, सामने वॉल से टकराएगी, देन वापस मेरे कानों में मुझे सुनाई देगी, या फिर अगर कोई खड़ा होगा सो उसको सुनाई देगी। सेम ऐसा माइक के साथ है, वो टकराती है एंड वो वापस आती है एंड उस पर कैप्चर होती है। सो, यहाँ पे उन रिफ्लेक्शंस को हमें कम करना होता है। अब रिफ्लेक्शंस कम कैसे भी आप कर सकते हो, जो आपका एनवायरनमेंट है आप उसको छोटा रखोगे एंड कुछ ऐसे वहां पे आपको मटेरियल रखना है। फॉर एग्जाम्पल पिलोज जैसे मैंने बताया बहुत अच्छे तरीके से साउंड एब्जॉर्ब करेंगे, कपड़े करेंगे, सो वहां पे आपके जो रिफ्लेक्शंस है वो कम हो जाएंगे एंड आपकी जो सीधे आप आवाज है Microphone में वो बहुत अच्छी कैप्चर होगी। अब हो सकता है आप में से काफी लोगों के पास अकूस्टिक ट्रीटमेंट हो, मतलब आपका जो रूम है वो अकूस्टिक ट्रीटेड हो। यहाँ पे आप अगर देख सकते हो पीछे सो आपको दिख रहा होगा, लेकिन ये अकूस्टिक ट्रीटेड नहीं है। यहाँ पे सिर्फ इस वॉल पे एंड इस वॉल पे सिर्फ फोम के पैनल्स हैं, यहाँ पे खाली है एंड यहाँ पे खाली है, कुछ भी नहीं है। वॉल है आई मीन उसके अलावा कुछ नहीं है। सो, यहाँ पे अगर आपके पास भी इस तरीके से है सो आपको क्या करना है, हमेशा आपको कॉर्नर की तरफ जाके अपने वोकल्स को रिकॉर्ड करने हैं, सो that again reflection जो है आपका वो कम हो जाए। आप पूरी तरीके से रिफ्लेक्शन को कम नहीं कर सकते हो अपने home studio में, लेकिन आप कोशिश कर सकते हो कि वो ज्यादा से ज्यादा जो रिफ्लेक्शन है वो कम हो जाए आपकी vocal recording के टाइम पे। सो नेक्स्ट पॉइंट आता है कि आपको अपना जो माइक का डिस्टेंस है वो कितना रखना है। सो, ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप का टेक्सचर, किस टाइप की वोकल क्वालिटी आपको चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं एक्सप्लेन कर देता हूं यहाँ पे। ये एक Microphone है, ये एक डायनामिक Microphone है। चाहे आप डायनामिक Microphone से रिकॉर्ड करो या फिर कंडेंसर Microphone से रिकॉर्ड करो, ये जो माइक डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट है वो, वो सेम ही रहेगा। अब यहाँ पे आप जितना माइक के पास जाओगे, जो आपकी लोज है वो ज्यादा कैप्चर करेगा एंड जितना आप दूर जाओगे उतनी आपकी लोज जो है वो कम होती रहेगी, मतलब लो फ्रीक्वेंसी जो वो कैप्चर करेगा वो कम करेगा। अगर आप चाहते हो भारी आवाज सो आपको थोड़ा सा माइक के पास जाना है, एंड अगर आप चाहते हो थोड़ी सी आपकी पतली आवाज हो सो आप थोड़ा सा दूर करोगे सो that वो पतली आवाज कैप्चर करे। एंड यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप दूर जाओगे सो रिकॉर्डिंग के जो लेवल्स है थोड़ा सा वहां पे भी फर्क पड़ जाएगा। सो ये टोटली आपको देखना है रिकॉर्ड करके कि क्या लेवल्स आपको चाहिए। लेकिन अगर आपको ज़्यादा भारी आवाज़ चाहिए और अगर आप यहाँ पे ज़्यादा पास रखते हो Microphone के अपने मुंह को, सो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपके भ भ से इस टाइप के साउंड काफ़ी आएंगे एंड प प इस टाइप से जो आते हैं वो थोड़े से मिड या फिर हाई रेंज में आते हैं, लेकिन यहाँ पे आपकी लोज काफ़ी कैप्चर होंगी। सो, अगर आप एक नॉर्मल एक डिस्टेंस देखो सो एटलीस्ट इतना होना चाहिए, आप एक ये अपने हाथ का मेजरमेंट यहाँ पे ले सकते हो। एंड अगर आपको थोड़ी सी आवाज़ और भारी चाहिए सो आप हल्का सा और पास आ जाओ, एंड if अगर आपको थोड़ी सी पतली चाहिए सो आप थोड़ा सा दूर चले जाओ। सिंपल है। एंड यहाँ पे एक आपको मैं और चीज़ बताता हूँ, पहली चीज, यहाँ पे आपको नर्वस नहीं होना है, टेंशन नहीं लेनी है। आपका माइक है, आपका home studio है, एक बार रिकॉर्ड करो, पचास बार रिकॉर्ड करो, ये आपके ऊपर है, कोई आपको मना नहीं कर रहा है। रीटेक्स लो, रीटेक्स लेने में कोई टेंशन नहीं है, आज नहीं हो पा रहा कल करो, परसों करो, उसके आगे करो। टेंशन मत लेना कि आज ही रिकॉर्ड करना है, आधे घंटे में रिकॉर्ड करना है, हो नहीं रहा है। रीटेक्स लो, देखो अपने वोकल्स को रिकॉर्ड करके कि क्या ये क्वालिटी मुझे चाहिए, रॉ क्वालिटी जो है ये मुझे चाहिए, सही आ रही है तो सही है, वरना रीटेक्स लेते रहो। क्या होगा यार, आपके ही इससे एक्सपीरियंस बढ़ेगा vocal recording का। सो गाइस नेक्स्ट अगर पॉइंट की बात करें सो वो यहाँ पे आता है आपकी बैकग्राउंड नॉइस। अब देखो आप एकोज जो है उस पे तो काम कर सकते हो, मतलब आपने पिलोज रख लिए या फिर अकूस्टिक ट्रीटमेंट थोड़ा सा करा लिया, कबर्ड में कर लिया, जुगाड़ तुगाड़ जो भी है कर ली, लेकिन जो बैकग्राउंड नॉइस है, अगर आप अभी कुछ मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ एंड बाहर से अगर कोई हॉर्न बजा देता है, आप वो कंट्रोल नहीं कर सकते। कुत्ता भौंक रहा है, कंट्रोल नहीं कर सकते आप। चौकीदार ने सीटी बजा दी, डंडा बजा दिया, आप कंट्रोल नहीं कर सकते। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो इसका सॉल्यूशन यही है कि आप रात को रिकॉर्ड करो। एंड आप एक चीज और देखना, जो प्रोफेशनल स्टूडियोज होते हैं वो ज्यादातर जो होते हैं मार्केट से दूर होते हैं। इटली में काफ़ी ज़्यादा जो ये साउंड्स होती हैं, वायलिन, स्ट्रिंग्स वगैरह, वहाँ पे रिकॉर्ड होती है। एंड वहाँ पे जो पूरे उनके कॉन्सर्ट होते हैं, स्टूडियो होते हैं, कॉन्सर्ट नहीं स्टूडियोज होते हैं, वो इतने प्रोफेशनल होते हैं कि जब रिकॉर्डिंग हो रही होती है then उस टाइम पे वो ट्रैफिक वहाँ पे बंद होता है। आपको अगर ये चीज़ थोड़ा सा अगर डिफरेंट लग रही होगी सो डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे दूंगा, एक कॉन्टैक्ट की लाइब्रेरी है, स्टार्टवेरी कुछ करके I think नाम है, स्टार्टवेरी कुछ शायद नाम है उसका। सो, वहाँ पे जब मैंने देखा था सो वहाँ पे उन्होंने ये चीज़ बताई थी कि वो ट्रैफिक को उस टाइम बंद कर देते हैं। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देख सकते हो। एंड अगर आप वापस अपने टॉपिक पे हैं सो आप क्या कर सकते हो, आप रात को रिकॉर्ड कर सकते हो। रात को इतने कुत्ते नहीं भौंकते हैं एंड चौकीदार तो लेकिन सीटी बजा सकता है, सो वो आपको देखना पड़ेगा कि अगर वो अभी नहीं बजा रहा है सो आपको उस टाइम पे रिकॉर्ड करना है। एंड यहाँ पे हॉर्न की आवाज़ें तो आपको ज़्यादा नहीं आएंगी। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं तो वो आता है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपकी एनर्जी। अगर आपके अंदर एनर्जी है सो आप वोकल रिकॉर्ड करोगे सो वो एनर्जी आपके vocal recording में दिखेगी। एंड अगर आप रिकॉर्ड करोगे इस कुछ इस टाइप से, मैं अभी बोल के दिखाता हूँ। सो, जैसा मैं अभी बोल रहा हूँ एंड आप मेरी आवाज़ सुन सकते हो एंड जितनी भी वॉल्यूम पे अभी आप सुन रहे हो सो आप देख सकते हो मैं कितना सॉफ्ट बोल रहा हूँ। सो वो एनर्जी ही चली गई यार। भले ही गाना अगर आपका सॉफ्ट भी है, रोमांटिक सॉन्ग है, सैड सॉन्ग है, लेकिन अगर आप ऐसी मरी हुई आवाज में गाओगे, दबी हुई आवाज में गाओगे, डायनामिक्स कहाँ आएंगे उसके?
वो दबा हुआ वैसी साउंड करेगा। आप सिर्फ वॉल्यूम उसकी बूस्ट कर सकते हो, उसमें एनर्जी लेकर नहीं आ सकते हो पोस्ट प्रोसेसिंग से, ये चीज़ याद रखना। सो, जब भी आप vocal recording करो, अपने वोकल्स को रिकॉर्ड करो, भाई एनर्जी, अब एनर्जी का मतलब ये नहीं है कि याहू इस टाइप से आप चिल्ला रहे हो, चिल्लाना नहीं है, लेकिन जो आप नॉर्मल बोल रहे हो उसमें एक एनर्जी होनी चाहिए, तभी आपकी जो वोकल क्वालिटी है वो सबसे अच्छी निकल के आएगी। सबसे अच्छी आपकी वोकल क्वालिटी निकल के आएगी जब आप एनर्जी लेकर आओगे। अब एनर्जी की बात करिए, सो इसी से रिलेटेड है हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो कि है क्लिपिंग। सो क्लिपिंग को एक्सप्लेन करने के लिए मुझे करना पड़ेगा camera angle change, so that आप देख सको Audio Interface को, सो that आपको वो क्लिपिंग वाली चीज पता चल जाए। सो, अभी मैं आपको वो चीज बताता हूँ, बट उससे पहले एक छोटी चीज यहाँ पे और मैं बताना चाहूंगा। डीजे जेएनबी हैं, बहुत टाइम से मेरा चैनल पे हैं वो, एंड उन्होंने सिक्सटीन्थ अगस्त को I think मेरे को रैप वोकल्स भेजे थे सो that मैं उनको प्रोसेस कर सकूं, लेकिन उसके बाद टाइम नहीं मिल पा रहा था एंड उसके बाद उनका भी रिस्पॉन्स नहीं आया था। सो ट्वेंटी एट्थ अगस्त को उनका रिस्पॉन्स आया। Then उसके बाद काम करना था, बट मैं सितंबर में काम नहीं कर पाया। फिर मैंने बोला था कि मैं अक्टूबर में बनाऊंगा। सो कल वीडियो में उनका एक कमेंट आया था, कमेंट आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा वीडियो। Then मैंने कहा क्या, सो उन्होंने बोला भाई अब क्या बोलूं, आपने बोला था सितंबर लास्ट तक कर दूंगा, थर्टीन्थ अगस्त में भेजा है, उसके बाद कई बार बात हुई, ईमेल चेक करो, डीजे जेएनबी नाम से। सो डीजे जेएनबी सॉरी सबसे पहले तो, क्योंकि मैं सॉरी क्यों बोल रहा हूँ, आपने इतनी बारी मेरे को बोला एंड उसके बाद भी आप इतने प्यार से मेरे को कमेंट करके ये चीज़ बोल रहे हो। सो, सही में वो चीज़ रिस्पेक्ट वाली बात है कि आपने इतनी रिस्पेक्ट करी। I think डेढ़ महीना हो गया, डेढ़ महीने से ज़्यादा हो गया है, आपकी जगह और कोई होता तो वो गालियाँ ही देता। अपना काम करने के लिए दूसरों को गालियाँ सब देते हैं। सो thank you, आपने इतना रिस्पेक्ट दिया। एंड जब मैंने आपके वोकल्स चेक करे तो सामने अभी मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स थी, सो मैंने सोचा इस वीडियो में वो मैं कवर अप कर दूं। सो आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि आपने जो वोकल्स भेजे हैं वहां पे लिमिटर लगा हुआ है, सो वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है अगर मैं वोकल्स को प्रोसेस करता हूँ। सो सारी चीज़ें मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे चल के बताता हूँ एंड दूसरी स्क्रीन पे आपको दिख जाएगा यहाँ पे मेरा Audio Interface. सो गाइज आपके सामने है कंप्यूटर स्क्रीन एंड साथ में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा मेरा Audio Interface. सो अभी जो मैं आवाज़ रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अपने डायनामिक Microphone से एंड आप यहाँ पे देख सकते हो ये है मेरा Audio Interface जो कि ये कनेक्टेड है, यहाँ से मेरा माइक, यहाँ पे डायनामिक माइक है कनेक्टेड और यहाँ पे कंडेंसर माइक है, बट मैं अभी डायनामिक Microphone ही यूज़ कर रहा हूँ। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो जब मैं बात कर रहा हूँ मेरी आवाज़ आ रही है, सो यहाँ पे ये ग्रीन ब्लिंक कर रही है लाइट। सो यही होते हैं आपके लेवल्स। सो अब मैं एक बारी क्या करता हूँ, थोड़ा सा लेवल को एक्सीड करता हूँ, थोड़ा सा जो लेवल है उसको मैं बढ़ाता हूँ।
सो, आप देख सकते हो एंड यहाँ पे मैं कंटिन्यूस मुझे बोलना पड़ेगा सो that आपको वो ग्रीन वाली जो लाइन है वो दिख जाए। एंड आप देख सकते हो अब यहाँ पे जो मेरी आवाज़ है वो आपको थोड़ी सी डिस्टॉर्शन उसमें आ रहा होगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जो मेरे लेवल्स हैं वो क्लिप कर रहे हैं, रेड आ रहा है। सो, आपको कभी भी यहाँ पे इस टाइप के लेवल्स नहीं चाहिए। सो, पहले मैं इसको नीचे कर देता हूँ थोड़ा सा। एंड अब आप सुन सकते हो मेरी जो क्वालिटी है, वॉइस की क्वालिटी है, वो काफ़ी अच्छी अब आपको आ रही होगी। यहाँ पे गेन जो है आपको ऐसा सेट करना है जब आप गाना गा रहे हो। सो कभी भी आपका जो vocal recording है उस टाइम पे ये क्लिप नहीं होना चाहिए, because अगर ये क्लिप हुआ तो पोस्ट प्रोसेसिंग में आप उसे करेक्ट नहीं कर पाओगे एट एनी कॉस्ट। एंड अगर आप एक अच्छा लेवल मेंटेन करोगे सो बहुत अच्छी क्वालिटी आपके वोकल्स की रिकॉर्ड होगी। अब यहाँ पे मेरा मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल ही इसको डाउन कर दो। सो अगर अब मैं इसको डाउन कर देता हूँ सो आप सुन सकते हो वोकल की जो मेरी वॉइस की क्वालिटी है, वॉल्यूम है, वो काफ़ी ज़्यादा गिर गई है। सो आपको एक ऐसे लेवल पे मेंटेन करना है जहाँ पे ये क्लिप ना करें एंड काफ़ी अच्छी सी इसमें गेन हो, सो that हम पोस्ट प्रोसेसिंग में इसको काफ़ी अच्छे से इसकी जो क्वालिटी है उसको निखार पाएँ। अब यहाँ पे मैं एक बारी वोकल्स ले लेता हूँ जो मेरे को जे एन बी ने भेजे थे। सो यहाँ पे मैंने अभी डाउनलोड किए थे एंड यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं। सो, अब अगर मैं इसको जूम आउट करूँ एंड इसको मैं अगर बड़ा करूँ एंड अगर मैं इनफैक्ट अगर बड़ा भी नहीं करता हूँ, सो आप देख सकते हो ये ऑलरेडी जो ट्रैक रिकॉर्ड हुआ है ये प्रोसेस्ड है I think, या फिर इस पे लिमिटर लगा रखा है। सो, जब भी आप पोस्ट प्रोसेसिंग के लिए, मिक्सिंग के लिए अपने वोकल्स किसी को भेजोगे सो वहाँ पे आपको ड्राई वोकल्स भेजने हैं। That means कोई भी इफेक्ट उस पर नहीं होना चाहिए। अगर इन केस वहाँ पे कोई इफेक्ट आपने नहीं लगाया है सो आपको क्या करना है, vocal recording के टाइम पे चेक करना है। फॉर एग्जाम्पल मेरा ये ट्रैक है, यहाँ पे कोई इफेक्ट्स तो नहीं है। आप चाहे किसी भी डी ए डब्ल्यू में यूज़ कर रहे हो, रिकॉर्ड कर रहे हो, भले ही वो एबल्टन हो, एफ एल स्टूडियो हो, क्यूबेस हो, लॉजिक हो, प्रो टूल्स हो, आपको ये देखना है जो आपका चैनल है, मिक्सर चैनल या फिर आपका चैनल जिस पे आप रिकॉर्ड कर रहे हो, वहाँ पे कोई भी इफेक्ट नहीं होना चाहिए, सो that आपके जो वोकल्स रिकॉर्ड हों वो एकदम रॉ और अच्छी क्वालिटी के साथ ही रिकॉर्ड हों, सो that in processing में, मिक्सिंग के टाइम पे हम उसे और भी अच्छे से निखार पाएँ।
सो गाइज यही थे कुछ tips and tricks vocal recording के। अगर वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, प्लस ये वीडियो शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ सो that उन्हें भी कुछ नॉलेज मिल जाए। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट्स हैं या क्वेरीज हैं सो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझसे पूछ सकते हो। साथ में सजेशंस भी दे सकते हो कि मुझे और कौन सी वीडियोस बनानी चाहिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।